हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ प्रिया। Priya's Kitchen में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपके लिए एक करी की रेसिपी लेकर आई हूँ। कम समय में और कम मेहनत में आज हम ये egg curry बनाएंगे। इस रेसिपी में ना तो हम प्याज को फाइनली चॉप करेंगे और ना ही टमाटर की प्यूरी बनाएंगे। कुकर का यूज करेंगे और झट से ये टेस्टी अंडा करी बना लेंगे। तो आइए आज की ये मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। इस रेसिपी में मैंने छः उबले हुए अंडे, पाँच से छः मीडियम साइज़ के प्याज और दो उबले हुए आलू लिए हैं। साथ में तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले लें, चार हरी मिर्च, अठारह से बीस लहसुन की कलियाँ, छोटा टुकड़ा अदरक, वन बाई फोर टी स्पून हींग, वन टीस्पून जीरा, कुछ खड़े मसाले जिनमें दो तेज़पात, छोटा टुकड़ा दालचीनी, तीन हरी इलायची, तीन लौंग और छोटा टुकड़ा javitri का ले लें। वन पॉइंट फाइव टी स्पून नमक, 2 टीस्पून Dhaniya Powder, वन tsp हल्दी पाउडर और 1 tsp गोल मिर्च और जीरे का पाउडर ले लें। साथ में एवरेस्ट का चिकन मसाला मैंने लिया है 1 tsp. आप किसी और ब्रांड का भी चिकन मसाला ले सकते हैं। Kashmiri lal mirch 1 tsp ले लें। प्याज को काटने से पहले उसके रूट्स ज़रूर निकाल दीजिए। प्याज को बिल्कुल रफली चॉप कर लीजिए। एक कुकर लीजिए, गैस का फ्लेम ऑन कीजिए और कुकर को गर्म होने दीजिए। जैसे कुकर गर्म हो जाए Mustard oil 1 teaspoon add कर दीजिए। तेल के गर्म होते ही रफली चॉप किए हुए प्याज उसमें डाल दीजिए। साथ में डेढ़ चम्मच नमक भी डाल दीजिए और उसको अच्छे से चला दीजिए। गैस का फ्लेम अभी लो रखिए और प्याज को ढककर दो मिनट के लिए पकाइए। दो मिनट बाद ढक्कन हटाकर देखिए, नमक की वजह से प्याज से थोड़ा सा पानी निकल जाता है। अगर इस स्टेज पे पानी नहीं दिखे तो एक से दो चम्मच आप पानी भी ऐड कर सकते हैं। कुकर का ढक्कन लगा दीजिए, गैस की फ्लेम लो रखिए और इस पर दो से तीन सीटी आने दीजिए। दो से तीन सीटी आए तो गैस को बंद कर दीजिए। कुकर को ठंडा होने दीजिए। ठंडा हो तो कुकर ढक्कन खोल के देखिए। देखिए प्याज अच्छी तरह से गल गया है। तो ग्रेवी तैयार करने का पहला स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। खलबत्ते में लहसुन की कलियां और अदरक के छोटे-छोटे टुकड़े करके ले लेंगे और दोनों को बिल्कुल महीन कूट लेंगे। टमाटर को धोकर रफली चॉप कर लेंगे। चार हरी मिर्च लेंगे, इसे भी दो हिस्से में काट लेंगे। अंडों को फॉर्क, नाइफ या टूथपिक से प्रिक कर लेंगे। इसे गरम तेल में जब आप इसे डालेंगे तो तेल के छींटे नहीं उड़ेंगे। अब हम इन अंडों को फ्राई करेंगे। एक कढ़ाई लीजिए, गैस का फ्लेम ऑन कीजिए, कढ़ाई को गर्म होने दीजिए। कढ़ाई के गर्म होने के बाद ही Mustard oil डालिए। Mustard oil को भी अच्छे से गर्म होने दीजिए। हल्का धुआं जब दिखे, गर्म हो जाए और फिर उस तेल को कढ़ाई के चारों तरफ फैला दीजिए। ऐसा करने से अंडा जब आप कढ़ाई में डालेंगे तो अंडे कढ़ाई में चिपकेंगे नहीं।
फ्लेम मीडियम रखिए। अंडों को फ्राई करने में तीन से चार मिनट लग जाएँगे। मुझे एक के ऊपर क्रिस्पी लेयर तक फ्राई करना पसंद है। अगर आप चाहें तो इससे कम भी फ्राई कर सकते हैं। चार से पाँच मिनट हो चुके हैं, अंडे फ्राई हो चुके हैं। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसी बचे हुए तेल में उबले कटे हुए आलू डालकर दो से तीन minute medium to high flame पर फ्राई करेंगे। तीन मिनट लगभग हो गए हैं। आलू हल्के फ्राई हो चुके हैं और अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल धीमा कर देंगे। एक बटा चार टी स्पून हींग, एक टीस्पून जीरा, एक बड़े चम्मच लहसुन अदरक का कूटा हुआ पेस्ट डालेंगे। आधे से एक मिनट भूनेंगे और बाकी के खड़े मसाले भी डाल देंगे। खड़े मसाले को डालने के बाद फिर बाकी के मसाले भी डाल देंगे, जिनमें Dhaniya Powder, गोल मिर्च और जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर डालेंगे। चार हरी मिर्च भी डाल देंगे, थोड़ी सी पानी डाल देंगे ताकि मसाले जले नहीं। थोड़ी देर इनको भूनेंगे और फिर Kashmiri lal mirch और चिकन मसाला भी डाल देंगे। एक से दो मिनट मसालों को भूनेंगे। मसालों को भूनने के बाद पहले से जो सीटी लगाए हुए प्याज है उनको डाल देंगे और प्याज को डालते ही कटे हुए टमाटर डाल देंगे। इन मसाल, इस मसाले को अब मिक्स करेंगे और इनको ढक के आठ से दस मिनट हम पकाएँगे या फिर तब तक पकाएँगे जब तक कि मसालों से तेल बाहर ना आ जाए। फ्लेम लो रखेंगे। चार से पाँच मिनट हुए हैं, ढक्कन हटा के इसको हल्का मिक्स कर देंगे, मैश करने की भी कोशिश करेंगे और फिर से ढक्कन लगाकर इसको पकाएँगे। टोटल आठ मिनट हो गए हैं। कवर पैन को फिर से खोल के देखेंगे तो मसाले लगभग पक गए हैं। अब हमें इनको मैश भी करना है तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे दो से तीन मिनट इसको मैश करते हुए मसालों को हम चलाएँगे और भुनेंगे। मसाले पूरे एक सार हो गए हैं, अच्छे से पक भी गए हैं, इनमें से तेल भी बाहर आ गया है। तो इसमें अब एक से डेढ़ कप मेजरिंग कप से हम पानी डाल देंगे। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चेक कीजिए। आपको ग्रेवी की जैसी कंसिस्टेंसी पसंद हो उसके हिसाब से पानी थोड़ा कम या थोड़ा ज़्यादा कर सकते हैं। रस को एक उबाल आने दीजिए, फिर उसमें फ्राई किए हुए आलू और फ्राई किए हुए अंडे डालेंगे। तीन अंडे को मैंने दो भागों में बांट लिया है और तीन अंडे को साबुत रहने दी हूँ। इनको रस में ऐड करेंगे और फिर हाफ टी स्पून Garam Masala डालेंगे। मिक्स करेंगे और ढक के मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट तक पकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं। अब बारीक कटी हुई धनिया पत्ती इसमें डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। ये हमारी सुपर टेस्टी Egg curry बनकर तैयार है। गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए और अब इसे सर्व करेंगे। कम समय और कम मेहनत में बहुत ही टेस्टी Egg curry बनकर तैयार हुआ है और दिखने में भी कितना टेम्पटिंग लग रहा है।
और आप इस eggcurry को रोटी के साथ खाएं, नान के साथ खाएं, राइस के साथ खाएं या पराठे के साथ खाएं, सबके साथ ये परफेक्ट जाता है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव हमसे शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching. Bye.